श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय माता पार्वती। राधे राधे एवरीवन। आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि हरितालिका तीज हो या फिर कोई भी तीज का व्रत हो, महाशिवरात्रि का व्रत हो या फिर नवरात्रि हो, कोई भी माता रानी का पूजन हो, उस पूजन में हम किस प्रकार से माता से सुहाग लेते हैं। देखिए, जो भी व्रत सुहाग के लिए किए जाते हैं उसमें हम माता को अपने सिंदूर दान से सिंदूर अर्पित करते हैं और जब हमारा पूजन संपूर्ण हो जाता है तो उसके द्वारा हम फिर माता से सुहाग दान में लेते हैं। इसकी एक संपूर्ण विधि होती है, उस विधि को आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। फ्रेंड्स, हरितालिका तीज से संबंधित सारे वीडियोस, पूजा विधि, पूजा सामग्री, किस प्रकार से पार्थिव शिव परिवार बनाया जाता है, किस प्रकार से सारे नियम होते हैं, कैसे व्रत किया जाता है, इसके सारे वीडियोस ऑलरेडी चैनल पे आ चुके हैं। आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देखें, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण वो सारे वीडियोस हैं। तो आइए देखते हैं कि किस प्रकार से हम माता से सुहाग लेते हैं। तो हरितालिका तीज का जो पूजन होता है वो चार प्रहर का पूजन होता है। शाम के समय पूजन किया जाता है, मध्यरात्रि में किया जाता है, सुबह ब्रह्म मुहूर्त में पूजन किया जाता है। इस तरीके से चार बारी पूजन किया जाता है। तो जो भी हम सुहाग माता को चढ़ाते हैं ना, तो उसमें से माता की आज्ञा लेकर के प्रसाद के स्वरूप में माता से लेकर के हम इस तरीके से एक एक दो दो चूड़ियाँ पहन लेते हैं। जो भी सुहाग की यहाँ पर बिंदी रखी होती है वो बिंदी हम अपने माथे पर लगा लेते हैं और मेहंदी भी हाथों में थोड़ी सी माता से लेकर के लगा लेते हैं। महावर यदि आपने यहाँ पर रखा हुआ है तो थोड़ा सा महावर भी माता से हम ले लेते हैं। उसके बाद में जो सिंदूरदान हमने माता के पास में रखा है उसे हम लेते हैं और उसमें से हम सिंदूर लेकर के माता को अर्पित करते हैं। तो देखिए, सुहाग दान जब लिया जाता है अगले दिन सुबह के समय जब हम व्रत का पारण करते हैं उससे पहले जो पूजन किया जाता है, हवन किया जाता है, उसके बाद में चौकी विसर्जित करने से पहले माता से हम इस प्रकार से सुहाग लेते हैं। तो सिंदूर दान में से सिंदूर लेकर के आप इस तरीके से माता को तीन बारी सिंदूर अर्पित करें। ये तीजा का व्रत है तो तीन बारी सिंदूर आप अर्पित करें और जो सिंदूर हमारी फिंगर में, उंगली में बच जाता है उसे आप इस तरीके से आप अपनी चूड़ियों पे लगा लें और अपनी मांग में सजा लें, जो उंगली पे सिंदूर बचा रह जाता है। इसके बाद में देखिए, ये हमने माता को सुहाग अर्पित किया है और इसी के साथ में अपनी जो साड़ी का पल्लू ले सकते हैं, चुनरी का या चुन्नी का, जो भी आपने ओढ़ा हुआ है, ओढ़नी ओढ़ी हुई है, तो उससे हम उसके किनारे से इस तरीके से माता से प्रार्थना करके हम थोड़ा सा सिंदूर लेते हैं और इसे अपनी मांग में सजाते हैं इस प्रकार से। तो ऐसा आप देखिए, तीन बारी आप माता से सिंदूर लें, पांच बारी भी और सात बारी भी आप माता को अर्पित कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हम प्रार्थना करते हैं माता से, अपने अखंड सुहाग के लिए, सौभाग्य के लिए प्रार्थना करते हैं। तो ये विधि रहती है सुहाग लेने की। इसमें से देखिए, जो भी श्रृंगार की सामग्री हम माता को भेंट करते हैं ना, प्रसाद के स्वरूप में आप ग्रहण कर सकते हैं, कुछ सामग्री आप दान में भी दे सकते हैं। इसके बाद में अपना पल्लू फैला करके माता से सुहाग लिया जाता है। सिंदूर दान को आप अपने पल्लू में इस तरीके से ले करके और माथे से लगा करके आप वापस से जहाँ भी इसे रखते हैं, जिस स्थान पर भी अपने सिंदूर दान को आप रखते हैं, इसे सिंदौरा भी कहते हैं, इसे आप रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हरितालिका तीज के व्रत पूजन में या फिर माता रानी का कोई भी व्रत हो जो आप सुहाग के लिए कर रही हो, जैसे कि करवा चौथ है या फिर कोई भी व्रत है जो सुहाग के लिए किया जाता है, उसमें इसी विधि से आप सुहाग ले सकते हैं। आप सभी को हरतालिका तीज की ढेरों शुभकामनाएं। माता रानी सदैव आपका सौभाग्य बनाए रखे, इसी आशा के साथ में फ्रेंड्स विदा लेती हूँ। यदि आपको ये वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में पार्वती मैया की जय आप अवश्य लिखें। फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, जय हो पार्वती मैया की।